Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सबसे पहले SSC CHSL के नोटिफिकेशन से जुड़ी हुई, यानी कि जब से नोटिफिकेशन आप लोगों को मिला है कहीं ना कहीं जनता जाग चुकी है, एग्जाम का आगाज हो चुका है और आप लोगों का जो रिस्पांस हमें मिल रहा है नोटिफिकेशन आने के बाद वो हमारे लिए बेहद खास है। तो अगर हम बात करें आप लोगों के कुछ डाउट्स की, जो आप लोगों के डाउट्स हमें कमेंट्स के थ्रू प्राप्त हो रहे हैं उसको भी हम लोग कहीं ना कहीं यहाँ पे अभी क्लियर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें रीजनिंग सेक्शन में जो डाउट आ रहा है आप लोगों को सिलेबस को लेकर के, तो सिलेबस का टेंशन आपको बिल्कुल लेने की आवश्यकता नहीं है। वहाँ पे किस टॉपिक को किस नाम से रिप्रेजेंट किया गया है इसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहे। यहाँ पे आपको जो भी मैंने टॉपिक्स कवर अप कराए हैं स्टार्टिंग में सिलेबस के और कोर्स में सारे ही टॉपिक्स को आपको ऑलरेडी कवर कराया जा रहा है, तो आप सिलेबस से जो भी जुड़ी हुई आपकी चिंताएं हैं उसको हमारे ऊपर आप छोड़ दीजिए, आपको इस बारे में टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं कि सर एग्जाम से पहले कोर्स कंप्लीट हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। तो एग्जाम से पहले की अगर हम बात करें तो एग्जाम से पहले डेफिनेटली आपका कोर्स पूरा कवर अप करा दिया जाएगा। साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पे प्रैक्टिस सेशन की, तो आपको ना केवल सिलेबस साथ ही साथ आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करा दी जाएगी। तो इसके लिए भी आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। ज़रूरत है आपको तो केवल रेगुलर बेसिस पे लेक्चर्स को फॉलो करने की, रेगुलर बेसिस पे जो आपको प्रैक्टिस शीट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं उन क्वेश्चंस को बनाने के साथ ही साथ आपको टेलीग्राम ग्रुप जो कि ऑलरेडी क्रिएट किया जा चुका है, जहां पे आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं। आपको क्या करना है, वहां पे प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी आपको पीडीएफ के थ्रू प्रोवाइड करा दिए गए हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की भी आपको प्रैक्टिस करते हुए चलना है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं हम लोग आज के सेशन की। आज का सेशन काफ़ी खास रहने वाला है। अगर हम बात करें चैप्टर की, तो हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं mirror image and water image, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब एवं जल प्रतिबिंब। तो अगर हम बात करें चैप्टर की कि चैप्टर क्यों खास रहने वाला है, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि यह चैप्टर इतना महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे इस चैप्टर को पढ़ने के बाद न केवल हम लोग दर्पण प्रतिबिंब और जल प्रतिबिंब से जुड़े हुए प्रश्नों को आसानी से हल कर पाएंगे, बल्कि अगर हम बात करें तो कागज काटना तथा मोड़ना, या फिर हम बात करें paper paper cutting and folding, और इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे एम्बेडेड फिगर को भी कवर अप करने वाले हैं। और इसके बाद अगर हम बात करें तो इसके बाद हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे फिगर सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि आपके बेसिकली एग्जाम में पूछे जाते हैं, देखने को मिलते हैं। क्लियर। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे वाटर इमेज और mirror image की। तो वाटर इमेज और mirror image के क्वेश्चंस को बनाने के वेरियस तरीकों पे हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, वेरियस कॉन्सेप्ट्स की हम लोग बात करेंगे। और अगर हम बात करें without using pen and paper कैसे क्वेश्चंस को बनाना है, क्या अप्रोच होने वाला है, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे।
तो ऑफलाइन मोड के लिए यहाँ पे अप्रोच हमारा अलग होने वाला है और ऑनलाइन मोड के लिए अप्रोच अलग होने वाला है। अगर हम बात करें SSC की, तो SSC का एग्जाम तो आपको ऑब्वियस सी बात है ऑनलाइन मोड में ही देना है, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हमारे साथ में जुड़ते हैं, हमारे सेशंस को वॉच करते हैं, जो कहीं ना कहीं ऑफलाइन परीक्षाओं में भी क्या करते हैं, भाग लेते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। तो उन बच्चों को भी ध्यान में रखते हुए हम लोग यहाँ पे तरीकों को डिस्कस करेंगे कि कैसे हम ऑफलाइन एग्जाम में आसानी से क्वेश्चंस को बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे water image and mirror image. तो यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई दे रही है। इमेज में आप देख सकते हैं कि किसी भी, अगर हम बात करें इमेज का जो प्रतिबिंब है वो रिफ्लेक्शन जो है वो वाटर में किस प्रकार से आपको दिखाई देता है, ऐसा आपको चित्र में यहाँ पे दर्शाया गया है। थोड़ा बहुत यहाँ पे हम थ्योरी को भी समझने का प्रयास करेंगे, लेकिन बेसिकली हमें सीखना क्या है, हमें प्रैक्टिकल चीज़ें सीखनी है, थ्योरी पे विशेष ध्यान नहीं देना है। वो सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ पे कुछ बातें लिखी हुई आपको दिखाई देंगी। सबसे पहले हम बात करते हैं mirror image की कि mirror image एक्चुअल में होता क्या है। तो कुछ थ्योरी पे हम लोग यहाँ पे बेस्ड डिस्कशन करेंगे और सारी बातों को हम लोग प्रैक्टिकली भी समझने का प्रयास करेंगे। तो जैसे कि अगर हम बात करें mirror image की, चलिए यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, in mirror image left side and right side remain, right side change और वाइस वर्सा। यानी कि अगर हम बात करें जो लेफ्ट साइड है वो आपको टुवर्ड्स राइट नजर आएगा, जो राइट साइड है वो टुवर्ड्स आपको लेफ्ट नजर आएगा। अगर हम बात करें किसकी, mirror image की। आगे आपको बोला जा रहा है where top and bottom remain same, यानी कि अगर हम बात करें ऊपर और नीचे में कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिलता, वो एज it is आपका बना रहता है। इसके बाद अगर हम बात करें when any figure और image is rotated 180 degree about vertical axis laying on the plane, यानी कि हम बात करें किसी भी इमेज को अगर हम क्या करें वर्टिकल एक्सिस पे 180 डिग्री रोटेट करते हैं, इसको हम लोग प्रैक्टिकल भी होता हुआ भी देखेंगे, तो हमें क्या प्राप्त होता है, हमें mirror image प्राप्त होता है। या फिर आप कह सकते हैं mirror image is inverted image obtained by turning the object right side left और लेफ्ट साइड राइट। ठीक है, हिंदी में भी ये जानकारी आपको यहाँ पे लिखी हुई दिखाई दे रही है और सभी बातों को हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिकल वे में समझने का प्रयास करेंगे, तो इसके लिए आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कुछ बेसिक क्वेश्चंस की जो कि आपसे एग्जाम में जनरली पूछे जाते हैं। यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे जो बेस है हमारा, जो कॉन्सेप्ट है उसको कैसे डेवलप करना है, इसके ऊपर हम लोग विशेष यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस कड़ी में अल्फाबेट्स के ऊपर, यानी कि जो अंग्रेजी वर्णमाला के 26 यहाँ पे हमारे पास क्या है, लेटर्स हैं, इनको हम अगर मिरर में देखें तो ये हमें किस प्रकार से दिखाई देते हैं। सबसे पहला डिस्कशन हमारा इसके ऊपर होने वाला है। तो इससे पहले कि हम इसको डिस्कस करें, आपको यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेना आवश्यक है। जैसे कि अगर हम बात करें किसी पर्टिकुलर लेटर की, मान लेते हैं हमने लेटर ले लिया डी या हमने लेटर ले लिया आर, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे mirror image की, तो मिरर या तो आपको किधर लगा हुआ दिखाई देगा टूवर्ड्स लेफ्ट, या तो मिरर आपको लगा हुआ दिखाई देगा किधर टूवर्ड्स राइट, या फिर आपसे बोला जा सकता है कि मिरर कहाँ लगा हुआ है, सामने में लगा हुआ है, यानी कि फ्रंट में लगा हुआ है, ठीक है। तो अगर मिरर टूवर्ड्स आपका लेफ्ट है तो आपका इमेज किस प्रकार से बनेगा, मिरर अगर आपका टूवर्ड्स राइट है तो आपका इमेज किस प्रकार से बनेगा, या फिर मिरर अगर आपका फ्रंट में है तो इमेज किस प्रकार से बनेगा। तो ध्यान दीजिए सबसे पहली बात कि मिरर आपका लेफ्ट में हो, राइट में हो या फिर फ्रंट में हो, आपका जो इमेज बनेगा वो एज it is बनेगा, इसमें कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। तीनों ही स्थितियों में आपका जो इमेज है वो क्या बनेगा, सेम बनेगा, इसमें कोई भी आपको चेंज होता हुआ दिखाई नहीं देगा। जबकि अगर हम बात करें मिरर या टॉप या फिर बॉटम पे लगेगा तो वहां पे आपको जो आकृति बनती हुई दिखाई देगी, प्रतिबिंब जो आपको बनता हुआ दिखाई देगा वह कैसा होगा, वह आपका जल प्रतिबिंब होगा। तो इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो मिरर आपके कहाँ कहाँ प्लेस्ड हो सकते हैं, टूवर्ड्स लेफ्ट, टूवर्ड्स राइट और फ्रंट में। जब हम बात करेंगे किसकी, mirror image की। चलिए इसको हम रिमूव करते हैं और देखते हैं इंग्लिश अल्फाबेट्स को। अगर हम मिरर में देखें तो ये हमें किस प्रकार से दिखाई देंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे ए की, बी की, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y और Z। क्लियर? तो ये आपके हो गए अंग्रेजी वर्णमाला के 26 लेटर। यानी कि अगर हम बात करें अंग्रेजी वर्णमाला के लेटर्स की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए में आपको कोई भी परिवर्तन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। इसी प्रकार हम बात करें अगर एच की, आई की, एम की, या फिर ओ हो गया आपका, फिर T, U, V, W, X और वाई। तो अगर हम बात करें यहाँ पे वाई आपका एक स्पेशल केस होगा, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। यानी कि यहाँ पे हम बात करें अगर अंग्रेजी वर्णमाला के लेटर्स की, अक्षरों की, तो यहाँ पे आपके पास 11 ऐसे लेटर हैं इंक्लूडिंग वाई जिनका mirror image और रियल इमेज क्या बनता है, सेम बनता है। यानी कि इनमें कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। ये आपको मिरर में भी एज it is दिखाई देंगे जैसे कि ये रियल में दिखाई देते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे वाई स्पेशल केस क्यों हो जाते हैं, क्योंकि कई सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने वाई को इस प्रकार से पढ़ा होगा और जब इसका आप इमेज देखेंगे तो आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, यानी कि रियल इमेज और mirror image आपको एक जैसा बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। तो ध्यान दीजिए, हमें इसको क्या करना है, इसको प्रायोरिटी नहीं देनी है। वाई को जो होगा वो आपका वाई इस प्रकार से होगा, यानी कि हम इस वाले वाई को क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे, यानी कि इंक्लूडिंग वाई यहाँ पे इंग्लिश अल्फ़ाबेट में 11 ऐसे लेटर्स होते हैं जिनका mirror image और एक्चुअल इमेज क्या बनता है, सेम बनता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा प्रैक्टिकल वे में चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे। जैसे कि आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को एक पेपर में इस प्रकार से ए से लेकर के जेड तक के लेटर्स को लिख लेना है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे यहाँ पे जो थ्योरी अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। चलिए, यानी कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको बोला गया था जब किसी हम क्या करते हैं इमेज को वर्टिकल एक्सिस पे 180 डिग्री रोटेट करते हैं, आपको क्या करना है, इस प्रकार से पेपर लेना है और पेपर को जब आप इस प्रकार से क्या करोगे 180 डिग्री पे रोटेट करेंगे तो पीछे में जो आपको आकृति बनती हुई दिखाई देगी, पीछे में जो आपको इमेज बनता हुआ दिखाई देगा वह कैसा होगा, वह आपका mirror image बनता हुआ दिखाई देगा। तो इसको चाहे आप इस प्रकार से रोटेट करें या फिर चाहे आप इसको इस प्रकार से रोटेट करें, दोनों स्थितियों में जो आपको पीछे में आकृति बनती हुई दिखाई देगी, इमेज बनती हुई दिखाई देगी, वह कैसी होगी, वह आपकी mirror image होगी, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब होगी। तो जिन बच्चों का ऑफलाइन पेपर होता है, अगर ऑफलाइन पेपर में आपसे इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है तो मान लेते हैं आपसे पूछा, चलिए हमने कहा मान लेते हैं आपसे पूछा गया रीजनिंग के लिए mirror image कैसा दिखाई देगा, क्लियर। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली पेपर को रोटेट कर लेना है जिस प्रकार से मैंने बताया। तो जब आप पेपर को रोटेट करेंगे तो जो भी आपको विकल्प दिए गए होंगे वो आपको इस प्रकार से दिखाई देने लगेगा, जबकि जो आपसे पूछा गया था यानी कि जो क्वेश्चन है वो आपको किस प्रकार से दिखाई देगा, तो वो आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। अगर आप वीडियो को पॉज करके इस इमेज को क्या करेंगे, अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो इस प्रकार से अगर आप मोबाइल फ़ोन लगा के देखेंगे तो जो आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है रीजनिंग, वो आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। तो यानी कि जब आप पेपर को रोटेट करेंगे तो जो आपका ऑप्शन सही ऑप्शन होगा वो आपको इस प्रकार से नजर आने लगेगा और आपको क्या करना है, उसी ऑप्शन को मार्क करना है एज योर आंसर, ठीक है। तो कई बार पेपर पर डायरेक्टली विजिबल नहीं होगा तो आप थोड़ा सा सर पे उसको घिस भी सकते हैं, जिससे क्या होने लगेगा, वो बटर पेपर के जैसा आपका आपका काम करेगा और आसानी से आप ऑप्शन को पिक कर पाएंगे। क्लियर। तो ज़रूरी नहीं कि आप क्या करें प्रॉपर उसको बना के ही देखें। यहाँ पे हालांकि आपको ऐसा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आगे हम लोग यहाँ पे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं, जिससे आप आसानी से क्वेश्चंस का आंसर पिक करके आंसर आप कर सकते हैं, ठीक है। तरीके बहुत सारे हैं, जैसे मैंने कहा अगर आप मोबाइल फ़ोन यहाँ लगाएंगे तो आपको इसका क्या दिखाई दे जाएगा, mirror image दिखाई दे जाएगा। इधर में लगाएंगे तो जो आपको इसमें इमेज दिखाई देगा वो कैसा होगा, mirror image होगा, ठीक है। अब समस्या क्या है कि समस्या ये है कि आप एग्जाम हॉल में मोबाइल फ़ोन तो लेके जा नहीं सकते, ठीक है, समस्या क्या है कि आप एग्जाम हॉल में मोबाइल फ़ोन को लेके नहीं जा सकते। तो अगर आपके पास घड़ी है तो आप घड़ी को इस प्रकार से लगाएंगे तो घड़ी में भी आपका क्या करेगा, इमेज रिफ्लेक्ट करेगा, तो घड़ी से भी आप आसानी से आंसर मार्क कर सकते हैं। लेकिन कई सारे एग्जाम्स ऐसे होते हैं जहां पे घड़ी लगाना भी अलाउड नहीं होता है। इसके अलावा क्या हमारे पास विकल्प बचता है, तो इसके अलावा अगर हम विकल्प की बात करें तो चश्मा बिल्कुल अलाउड होता है, हर एक एग्जाम में अलाउड होता है। तो चश्मे भी में भी आपका क्या करेगा, इमेज रिफ्लेक्ट करेगा। रिफ्लेक्शन में आप क्या कर सकते हैं, mirror image या फिर वाटर इमेज आसानी से देख सकते हैं। तो अब बहुत सारे लोग क्या करेंगे, चश्मा लगाना शुरू कर देंगे और चश्मा लगा करके एग्जाम हॉल में पहुंचेंगे। चश्मा लगाने में सबसे बड़ी समस्या क्या है कि जब आप चश्मे को उतार करके स्क्रीन पे लगाएंगे, जैसे ही आप चश्मे को उतार करके क्या करेंगे, स्क्रीन पे लगाएंगे, तो चश्मा उतार के स्क्रीन पे लगाने के बाद आपको दिखना भी चाहिए, सबसे बड़ी समस्या ये आएगी। और दूसरी जो समस्या है वो बगल वाला क्या होगा, आपके बिल्कुल टेंशन में आ जाएगा कि ये कौन सा यहाँ पे मिरेकल, कौन सा जादू यहाँ पे करने की कोशिश कर रहा है। तो ध्यान दीजिए, ना तो यहाँ पे आपको मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत पड़ने वाली है, ना तो आपको घड़ी की ज़रूरत पड़ेगी, ना तो आपको यहाँ पे चश्मे की ज़रूरत पड़ेगी। आसानी से इन प्रश्नों को कैसे बनाना है, हर एक पॉइंट पे, हर एक बात पे हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और बिना कॉपी और यानी बिना हम पेपर और पेन के कैसे क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे देख के, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। ठीक है, एलिमिनेट करेंगे हम लोग ऑप्शंस को, आपके क्वेश्चन जो है वो आसानी से बन जाएंगे। चलिए, तो हम लोगों ने बात करी अंग्रेजी वर्णमाला में, अगर हम बात करें ग्यारह ऐसे लेटर्स हैं जिनका क्या बनता है, mirror image और रियल इमेज आपको एक जैसा दिखाई देता है। ठीक है, दूसरी महत्वपूर्ण बात अगर हम करें तो mirror image में आपने यहाँ पे देखा था कि लेफ्ट साइड का क्या हो जाता है, राइट हो जाता है, और राइट साइड का क्या हो जाता है, लेफ्ट हो जाता है। तो कहने का मतलब क्या है कि इस पेपर को अगर हम रोटेट करते हैं तो यहाँ पे जो आपको ए दिखाई दे रहा है किधर, टूवर्ड्स लेफ्ट, यानी कि ए आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, लेफ्ट कॉर्नर पे दिखाई दे रहा है, और एम कहाँ दिखाई दे रहा है, राइट कॉर्नर पे दिखाई दे रहा है। तो जैसे इसको हम रोटेट करेंगे, इसका जो आपका इमेज बनेगा तो ए आपको कहाँ दिखाई देगा, टूवर्ड्स राइट दिखाई देगा, और एम कहाँ दिखाई देगा, टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई देगा। जबकि टॉप और बॉटम में कोई भी चेंज नहीं होगा, यानी कि अगर आपका एम नीचे की, एम ऊपर की सीरीज में था तो एम ऊपर की सीरीज में ही रहेगा, जेड नीचे की सीरीज में था तो जेड नीचे की सीरीज में ही रहेगा। तो इस बात को भी हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। तो इसको अगर मैं रिमूव करूं तो जैसे हमने कहा, चलिए एक सेंटेंस लिखते हैं हम लोग, एक सेंटेंस हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखेंगे। हमने कहा you are creative, clear, ये हो गई बात इंग्लिश की। हिंदी में भी हम इसे लिखते हैं, आप सृजनात्मक हैं।
चलिए, तो जब आप इसका क्या करेंगे, mirror image देखेंगे, तो यानी कि जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो आपको कैसा नजर आएगा, वो आपको राइट मोस्ट एलिमेंट के रूप में नजर आएगा, यानी कि ये कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। आर मैंने काफी क्लोज लिख दिया है, इसको थोड़ा सा स्पेस दे करके लिख देता हूँ। क्लियर? तो यू आर क्रिएटिव आपको कुछ इस प्रकार से नजर आएगा। जबकि हम बात करें हिंदी की, तो हिंदी में अगर लिखा हुआ है आप सृजनात्मक हैं, तो जो आप आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट था वो अभी क्या हो जाएगा, राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा। क्लियर? तो जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो क्या हो जाएगा, राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा। तो सीक्वेंस के बेसिस पे भी हम कई बार क्या करेंगे, ऑप्शंस को आसानी से एलिमिनेट कर पाएंगे। तो इसके ऊपर भी हम लोग चर्चा करेंगे किस प्रकार हम लोग ऑप्शंस को कैसे आसानी से एलिमिनेट कर सकते हैं। यानी कि जो लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो क्या हो जाएगा, राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा, जबकि टॉप और बॉटम में कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे नंबर्स की, यानी कि नंबर्स आपको किस प्रकार से दिखाई देंगे। तो सबसे पहले जो आपके अल्फाबेट्स से जिनका mirror image आप देख सकते हैं कि ए जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा, एम आपका राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा, जबकि जेड आपका जो क्या था, सॉरी एम आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा और ए आपका राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा। यानी कि ए पहले कहाँ था, लेफ्ट में था, और आपका एम कहाँ था, राइट में था। इसी प्रकार जेड आपका राइट में था और एन आपका लेफ्ट में था। तो इनमें भी आपको परिवर्तन देखने को मिल रहा है। बाकी लेटर्स का mirror image मैंने आपको ऑलरेडी बना करके दिखाया है। यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, नंबर्स की। तो नंबर्स का भी आप यहाँ पे mirror image बनता हुआ देख सकते हैं। क्लियर? चलिए, तो ये हो गए आपके लेटर्स और नंबर्स एक साथ आपको स्क्रीन पे दिया गया है। इन सभी जो आपके इंपॉर्टेंट यहाँ पे फैक्ट्स हैं इनको मैं क्या करूंगा, शॉर्ट नोट्स में ऐड करूंगा। तो आपको यहाँ पे कुछ भी लिखने की, छापने की जरूरत नहीं। हाँ, एक बार आप क्या करेंगे, प्रैक्टिस के तौर पे इनको बना करके देख सकते हैं। ठीक है, बाकी मैं शॉर्ट नोट्स में सारे ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो भी पॉइंट है वो मैं आपको लगा करके प्रोवाइड कराने वाला हूँ। अब हम लोग बात करेंगे किसकी, जैसे कि एम्बुलेंस है। एम्बुलेंस आपको उल्टा लिखा हुआ दिखाई इसलिए देता है ताकि जब एम्बुलेंस को कोई बंदा मिरर से देखे, यानी कि मिरर पे जब एम्बुलेंस को देखे तो एम्बुलेंस उसको कैसा लिखा हुआ दिखाई देगा, एम्बुलेंस उसको सीधा लिखा हुआ दिखाई देगा इस प्रकार से। इसीलिए एम्बुलेंस को हमेशा क्या किया जाता है, उल्टा लिखा जाता है, ताकि आप क्या करें, मिरर पे जब देखें एम्बुलेंस को तो आप एक प्रॉपर साइड दे सके, जिससे एम्बुलेंस आसानी से क्या करे, आगे निकल सके। अब प्रैक्टिकल वे में वो ये चीज़ें कितनी होती हुई दिखाई देती हैं वो अलग बात है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे वाटर इमेज की।
तो वाटर इमेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं water image is just a reflection where top and bottom part of the image changed where left and right side of the image remain same. यानी कि जब हम बात करेंगे जल प्रतिबिंब की तो जल प्रतिबिंब में आपका केवल ऊपर और नीचे के जो इमेज में आपके जो भी आकृति में बना हुआ एलिमेंट होगा उनमें आपको परिवर्तन देख, दिखाई देगा, जबकि अगर हम बात करें दाएं और बाएं साइड में कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। यानी कि जो आपका लेफ्ट एलिमेंट है वो आपका लेफ्ट में ही रहने वाला है, जो राइट एलिमेंट है वो आपका राइट में ही रहने वाला है। क्लियर? या फिर आप कह सकते हैं कि जब किसी हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे हम क्या करते हैं, किसी इमेज को 180 डिग्री रोटेट करते हैं तो वहां पे हमें जो इमेज बनता हुआ दिखाई देगा वह कैसा होगा, वाटर इमेज होगा। जैसे कि आप इस अल्फाबेट को अगर हम क्या करें, इस प्रकार से रोटेट करें 180 डिग्री, तो यहाँ पे जो पीछे आपको आकृति दिखाई देगी वह कैसी आकृति होगी, तो वो आपकी वाटर इमेज वाली आकृति होगी। तो इस प्रकार से आप वाटर इमेज पे भी अगर ऑफलाइन एग्जाम में बैठे हैं तो आसानी से क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं वाटर इमेज पे पूछे गए प्रत्येक प्रश्न को। ठीक है, चलिए तो वाटर इमेज का भी हम लोग यहाँ पे लेटर्स के ऊपर सबसे पहले चर्चा करेंगे, इंग्लिश अल्फाबेट के 26 लेटर्स के ऊपर कि वाटर इमेज में अगर हम बात करें तो इंग्लिश अल्फाबेट में कितने ऐसे लेटर्स होते हैं जो हमें एज इट इज दिखाई देते हैं और कितने ऐसे लेटर्स होते हैं जिनमें हमें परिवर्तन होता हुआ दिखाई देगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे ए की, तो ए हमें इस प्रकार से दिखाई देगा, ये हो जाएगा आपका बी, ये हो जाएगा C, this will be D, ये हो जाएगा आपका ई, ये हो जाएगा आपका एफ, फिर अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका जी, ये हो जाएगा आपका H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y और Z। ये हो गए आपके इंग्लिश अल्फाबेट के 26 लेटर्स का वाटर इमेज। अब अगर हम बात करें यहाँ पे कितने ऐसे लेटर्स हैं जिनका रियल इमेज और वाटर इमेज आपका एज इट इज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं बी सी डी, इसके बाद आपका हो जाएगा एच आई, फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ओ, फिर हम बात करें तो हो जाएगा आपका एक्स।
क्लियर? यानी कि नंबर ऑफ लेटर्स की हम बात करें तो यहाँ पे आप क्लियरली दे सकते हैं नौ ऐसे आपको लेटर्स दिखाई देंगे, चार पाँच छः सात आठ और नौ, यानी कि नौ ऐसे लेटर्स आपको दिखाई देंगे जिनका रियल इमेज और water image as it is बनता हुआ आपको दिखाई देगा, यानी कि इनमें कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। अब आप लोगों को फटाफट से ये बताना है कि कितने ऐसे लेटर्स होते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जिनका water image, mirror image और रियल इमेज तीनों क्या बनता है, सेम बनता है। ठीक है, चलिए फटाफट से आंसर करेंगे सभी लोग कि कितने ऐसे लेटर्स होते हैं जिनका water image, mirror image और रियल इमेज तीनों क्या बनता है, सेम बनता है। तो अगर हम बात करें ऐसे लेटर्स की तो ऐसे आपके चार लेटर्स होते हैं, यानी कि एच, आई, ओ और एक्स। इन लेटर्स को अगर आप देखेंगे तो पाएंगे इनका रियल इमेज, mirror image और वाटर इमेज तीनों क्या बनता है, सेम बनता है, यानी कि इनमें कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ यहाँ पे जो लेटर्स आपके हमने बनाए थे, तो यहाँ पे आप एक और इम्पोर्टेंट बात देख सकते हैं कि जो आपका टॉप मोस्ट एलिमेंट था वो कैसा नजर आ रहा है, वो आपको बॉटम में नजर आ रहा है, जबकि अगर ये लेफ्ट में है तो लेफ्ट में ही दिखाई दे रहा है। अगर आपका यहाँ पे जेड क्या था, बॉटम में था, तो यहाँ पे आपको टॉप पे नजर आ रहा है, लेकिन जो राइट में था वो राइट में ही है। एम आपका टॉप पे था तो आपको बॉटम में नजर आ रहा है, लेकिन राइट में था तो राइट में है, यानी कि लेफ्ट और राइट में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते। चेंजेस कहाँ देखने को मिलते हैं, टॉप और बॉटम में। ठीक है, चलिए बात कर लेंगे हम लोग। ये आपका रिफ्लेक्शन है इंग्लिश अल्फाबेट के लेटर्स का, वाटर में कैसे दिखाई देंगे आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे आपके पास नंबर्स का रिफ्लेक्शन आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, और एक ही पेज पे अगर हम बात करें तो लेटर्स और नंबर्स का यहाँ पे आपको वाटर में रिफ्लेक्शन कैसा दिखाई देगा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे की फैक्ट्स की, जो हमें क्या करना है, नोट डाउन करना है, यानी कि जहां से हमसे डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, यानी कि ऐसे क्वेश्चन भी हमें कई बार देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले there are eleven letters in English alphabet including Y have the same images in the mirror image as they appear in real. यानी कि अगर हम बात करें दर्पण प्रतिबिंब की तो अंग्रेजी वर्णमाला में या कह सकते हैं आपके इंग्लिश अल्फाबेट में आपके इलेवन ऐसे लेटर्स हैं जिनका mirror image और रियल इमेज एक जैसा बनता हुआ आपको दिखाई देगा। वो लेटर्स कौन से हैं, A H I M O T U V W X और वाई। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, there are nine letters in English alphabet which have same appearance in in the water image as they appear in real. यानी कि there are nine letters कौन कौन से हैं, B C D E H I K O और एक्स, यानी कि नौ ऐसे आपके लेटर्स हैं जिनका water image और रियल इमेज दोनों ही आपको एक जैसा बनता हुआ दिखाई देगा।
और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे चार ऐसे लेटर्स हैं जिनका mirror image, water image और रियल इमेज तीनों ही क्या बनता हुआ दिखाई देगा, तीनों ही आपको एक जैसा यानी कि तीनों ही आपको सेम बनता हुआ दिखाई देगा। इसमें कोई भी परिवर्तन आपको देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि यहाँ तक आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो गए। एक एडिशनल फैक्ट जो आपको जान लेना है, जो कि आपसे पूछा नहीं जाएगा, लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो there are three letters English alphabet which have same appearance in the water and mirror, यानी कि जल में और अगर हम बात करें दर्पण में एक जैसे दिखाई देते हैं, कौन कौन से, एन, एस और जेड। ठीक है, चलिए अब ये तो हो गया एक तरीका, ये हो गई कुछ बेसिक बातें। इसको अलग हम लोग यहाँ पे कुछ अप्रोच से सीखने का प्रयास करेंगे और जानेंगे कि क्वेश्चंस को कैसे आसानी से और समझा जा सकता है या और आसानी से इसको बनाया जा सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कुछ डायरेक्शन के कॉन्सेप्ट्स की बात करेंगे, यानी कि डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की हेल्प से, यानी कि डिस्टेंस का तो यूज यहाँ पे होगा नहीं, केवल हम डायरेक्शन की ही बात करेंगे। तो डायरेक्शन के कॉन्सेप्ट की हेल्प से कैसे हम क्वेश्चंस को आसानी से बना सकते हैं, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे डायरेक्शन की। तो अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो अपने पास चार क्या होती हैं, बेसिक डायरेक्शंस होती हैं, नॉर्थ हो गया, ईस्ट हो गया, साउथ हो गया और वेस्ट हो गया। इसके बाद अगर हम बात करें तो बात करेंगे हम लोग यहाँ पे चार सब डायरेक्शंस की, जो कि क्या होता है आपका north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट। चार क्या हो गए आपके सब डायरेक्शंस हो गए। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे लेंगे एक आकृति। आकृति की बात करें तो यह आकृति कैसी है आपको यहाँ पे रियल इमेज, यानी कि ये आपकी क्या है, रियल इमेज आपको दिखाई दे रहा है। अब हम लोग बात करेंगे इससे बनने वाले mirror image की, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब की। तो अगर हम बात करें दर, दर्पण प्रतिबिंब की, तो हम लोगों ने अभी अभी देखा था कि दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है, लेफ्ट और राइट में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्शन के सेंस में समझने का प्रयास करेंगे, यानी कि अगर हम बात करें mirror image की, तो mirror image में आपका ईस्ट और वेस्ट में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। ईस्ट और वेस्ट में कोई भी परिवर्तन होता हुआ दिखाई नहीं देगा, यानी कि पूर्व और पश्चिम की बात करें तो इनमें कोई भी परिवर्तन होता हुआ दिखाई नहीं, सॉरी mirror image की अगर मैं बात करूं तो mirror image में आपका ईस्ट क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, और वेस्ट क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा। जबकि अगर हम बात करें नॉर्थ और साउथ की, जबकि हम बात करें नॉर्थ और साउथ की, तो नॉर्थ और साउथ में कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। सॉरी it's my mistake, मैं ईस्ट और वेस्ट बोल रहा था इनिशियली। ठीक है, तो ईस्ट क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, जो वेस्ट है वो क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा, लेकिन नॉर्थ और साउथ में कोई भी परिवर्तन होता हुआ नहीं दिखाई देगा। किसमें, जब हम बात करेंगे mirror image यानी कि दर्पण प्रतिबिंब की। ठीक है, हम लोग बात किसकी करेंगे, जब दर्पण प्रतिबिंब की बात करेंगे तो ईस्ट का क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, वेस्ट का क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा, लेकिन नॉर्थ और साउथ आपका एज it is बने रहेंगे। ठीक है, ये जो आपका 30 से 35 मिनट हम लोग ना कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके बाद आपके जो भी 30 से 35 क्वेश्चन है उसको हम लोग 5 से 10 मिनट में आसानी से निपटाने वाले हैं। ठीक है, तो ये बिल्कुल बेस है, इसको आराम से इत्मीनान से आपको पेशेंस के साथ में देख लेना है, जो भी इंपॉर्टेंट बातें समझ में आ रही है उसको नोट डाउन करके लिख लेना है। ठीक है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
तो अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर आकृति की, तो यहाँ पे इस एरो का जो आप फेस देख पा रहे हैं, इस एरो का जो फेस है वो किधर है, टूवर्ड्स नॉर्थ है। और इस वाले एरो का जो फेस है वो किधर है, टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट है, यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में है। ठीक है, तो हमने कहा उत्तर और दक्षिण में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, यानी कि नॉर्थ और साउथ में कोई भी परिवर्तन नहीं होता। जब इसका हम mirror image बनाएंगे तो ये वाला जो नॉर्थ है ना, ये एज it is बना रहेगा, यानी कि इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। जबकि हम बात करें इस वाले नॉर्थ की, तो इसमें भी कोई परिवर्तन आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ये जो आपका ईस्ट है ना, ये क्या हो जाएगा, ये आपका वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे इससे बनने वाले mirror image की, तो आपको किस प्रकार से दिखाई देगा। मैंने कहा नॉर्थ में कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। इस वाले नॉर्थ में तो परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन जो ईस्ट है वो क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो यानी कि नॉर्थ का तो नॉर्थ बना रहेगा, लेकिन इस बार आपको जो इमेज बनता हुआ दिखाई देगा, वो जो एरो बनता हुआ दिखाई देगा, उसकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, नॉर्थ तो एज it is है, लेकिन ईस्ट का क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चंस को बनाने में बहुत हेल्प करने वाला है आपका ये पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट। तो अगर हम बात करेंगे किसकी, हम बात करेंगे जब mirror image की, तो mirror image में आपका ईस्ट और वेस्ट में तो परिवर्तन देखने को मिलेगा, लेकिन नॉर्थ और साउथ में कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। जबकि हम बात करें अगर वाटर इमेज की, जबकि हम बात करें अगर किसकी, जल प्रतिबिंब की, अगर हम बात करें किसकी, जल प्रतिबिंब की, तो जल प्रतिबिंब में क्या होता है, नॉर्थ और साउथ में चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं, जबकि ईस्ट और वेस्ट क्या रहता है आपका एज it is बना रहता है, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। तो अगर हम रियल इमेज की बात करें तो रियल इमेज में ये आपका दिखाई दे रहा है टूवर्ड्स नॉर्थ, ये आपका दिखाई दे रहा है टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट। तो हमने कहा नॉर्थ का क्या हो जाता है, नॉर्थ का हो जाता है आपका साउथ, यानी कि इस वाले नॉर्थ का भी क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा, लेकिन ईस्ट आपका एज it is बना रहेगा। तो अगर हम इससे बनने वाले क्या बात करें, हम जल प्रतिबिंब की बात करें तो नॉर्थ का क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा, जो कि आप एरो देख सकते हैं। जबकि इस वाले एरो की हम बात करें जो कि क्या है, नॉर्थ ईस्ट में आपको दिखाई दे रहा है, तो ईस्ट का ईस्ट बना रहेगा, लेकिन नॉर्थ का क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा। यानी कि यहाँ क्लियरली देख सकते हैं ये हो जाएगा साउथ और ये हो जाएगा साउथ ईस्ट। ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट का भी हम लोग यूज करेंगे, आसानी से ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे और क्वेश्चन का आंसर सही सही निकालेंगे without using pen and paper. केवल देख करके हम ऑप्शंस को क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। तो चलिए ये हो गया डायरेक्शन का। अब हम लेफ्ट और राइट का कॉन्सेप्ट यूज करके एक लास्ट क्वेश्चन बना लेते हैं, यहाँ पे सीख लेते हैं, और इसके बाद हम लोग बात करेंगे सीधे सीधे पूछे गए प्रश्नों की। तो ये आपका रियल इमेज है, इससे बनने वाले अब हम बात करेंगे किसकी, mirror image की। तो अगर हम बात करें mirror image की, तो ये जो सर्कल आपको दिखाई दे रहा है ये किधर दिखाई दे रहा है, टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई दे रहा है। स्क्वायर आपको किधर दिखाई दे रहा है, टूवर्ड्स राइट दिखाई दे रहा है। तो स्क्वायर किधर आ जाएगा, टूवर्ड्स लेफ्ट आ जाएगा, और सर्कल कहाँ चला जाएगा, टूवर्ड्स राइट चला जाएगा। जबकि हम एरो की बात करें तो इस एरो का जो डायरेक्शन है वो किधर दिखाई दे रहा है आपको, टूवर्ड्स ईस्ट। तो ये किधर हो जाएगा, टूवर्ड्स वेस्ट हो जाएगा।
इस वाले एरो की अगर हम बात करें तो ये किधर दिखाई दे रहा है आपको, टूवर्ड्स वेस्ट दिखाई दे रहा है, तो ये किधर हो जाएगा, टूवर्ड्स ईस्ट हो जाएगा। जबकि नॉर्थ और साउथ में कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा, जो टॉप है वो टॉप ही रहेगा, जो बॉटम है वो बॉटम ही रहेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इससे बनने वाले दर्पण प्रतिबिंब यानी कि mirror image की। इस वाले एरो को आप क्लियरली देख सकते हैं, अभी कहाँ हो गया, फेसिंग टूवर्ड्स वेस्ट। इस वाले एरो की अगर हम बात करें तो फेसिंग टूवर्ड्स ईस्ट, जबकि स्क्वायर आपका किधर था, टूवर्ड्स राइट था तो टूवर्ड्स लेफ्ट आ गया, सर्कल टूवर्ड्स लेफ्ट था तो कहाँ चला गया, टूवर्ड्स राइट चला गया, ठीक है। अब इसी से बनने वाले हम बात करेंगे किसकी, वाटर इमेज की, यानी कि जल प्रतिबिंब की। तो जल प्रतिबिंब में क्या होगा, जो फेसिंग आपका कहाँ है, टूवर्ड्स नॉर्थ है, ये क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा। जो फेसिंग कहाँ है, टूवर्ड्स साउथ है, ये क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा। सर्कल ऊपर है तो सर्कल नीचे आ जाएगा, स्क्वायर ऊपर है तो स्क्वायर नीचे आ जाएगा। लेकिन लेफ्ट में सर्कल है तो सर्कल लेफ्ट में ही रहेगा, बशर्ते कहाँ दिखाई देगा आपको, नीचे में दिखाई देगा, जो कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। सर्कल आ गया नीचे, ट्रायंगल चला गया ऊपर। जो एरो आपका फेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ था वो एरो भी कहाँ दिखा रहा है, फेसिंग टूवर्ड्स साउथ दिखाई दे रहा है, जबकि जो लेफ्ट में था वो लेफ्ट में ही है, जो राइट में था वो राइट में ही है। तो यहाँ पे इन्हीं दो कॉन्सेप्ट्स का यूज करके हम लोग प्रत्येक क्वेश्चन को आसानी से बनाने वाले हैं देख करके, without using pen and paper. चलिए फटाफट से आ जाते हैं हम लोग सीधे से क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है choose the correct mirror image of the figure X among the four alternatives A B C and D, यानी कि चार विकल्पों ए बी सी और डी में से आकृति एक्स का सही दर्पण प्रतिबिंब चुने। तो अगर हम बात करें यहाँ पे आकृति एक्स की, तो हमें क्या करना है, केवल और केवल ऑप्शंस को एलिमिनेट करना, हमें बनाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो एलिमिनेट कैसे करेंगे, तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की, ये आपको टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई दे रहा है तो इमेज में कैसा दिखाई देगा आपको, टूवर्ड्स राइट दिखाई देगा, यानी कि ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। फिर हमने कहा हमें निकालना है mirror image यानी कि दर्पण प्रतिबिंब, तो दर्पण प्रतिबिंब का आपका टॉप और बॉटम में कोई भी चेंजेस नहीं दिखाई देंगे, तो यानी कि ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो ऊपर था वो यहाँ पे नीचे आपको गोला बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दो ऑप्शन हो गए एलिमिनेट, बाकी के बचे आपके दो ऑप्शन। तो अगर हम बात करें इस छोटे सर्कल में तो ये लाइनें कैसी दिखाई दे रही है आपको, वर्टिकल लाइनें दिखाई दे रही हैं, यानी कि ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। अब चौथे को बना करके मत देखने लगना, ठीक है, नहीं उसका रिफ्लेक्शन भी देखने लगो। तीन ऑप्शन क्या होगा, एलिमिनेट हो गए, तो चौथे को आंसर मार्क करके चले आना है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो ये जो आपको स्क्वायर वाला पोर्शन यानी कि ये वाला जो आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है क्रॉस के साथ में, ये टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई दे रहा है तो ये टूवर्ड्स राइट हो जाएगा, और जो आपको यहाँ पे टूवर्ड्स राइट दिखाई दे रहा है तो ये किधर हो जाएगा, टूवर्ड्स लेफ्ट हो जाएगा। जबकि इनमें बीच में ऐसी कोई भी लाइनें नहीं दिखाई दे रही, तो यानी कि ये ऑप्शन क्या हो गया आपका, एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे आपका प्रॉपर क्रॉस बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा तो ये ऑप्शन एलिमिनेट और ये ऑप्शन एलिमिनेट, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? आसानी से आप क्वेश्चंस को बना सकते हैं बिना किसी कठिनाई के।
अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की तो आप देख सकते हैं आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। अगर यहाँ पे हम बात करें एरो की तो एरो का फेसिंग आपका किधर है, टूवर्ड्स ईस्ट है, तो किधर हो जाएगा, टूवर्ड्स वेस्ट हो जाएगा। पी आपका टूवर्ड्स लेफ्ट है तो कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स राइट हो जाएगा और इस प्रकार से हो जाएगा। ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, किसी एक पर्टिकुलर यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट को पिक करिए जो कि यहाँ पे आपको दिखाए गए हैं और उनमें से आप क्या करेंगे, सबसे पहले ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे। तो अगर हम बात करें एरो की तो एरो के बेसिस पे यहाँ पे आपके एक भी ऑप्शन एलिमिनेट होते हुए दिखाई नहीं दे रहे, यानी कि सभी में एरो का फेसिंग किधर है, टूवर्ड्स वेस्ट है। जबकि हम बात करें पी के बेसिस पे तो पी के बेसिस पे आपके दो ऑप्शन यहाँ पे एलिमिनेट हो गए। क्यों? क्योंकि पी आपका कैसा बनेगा, उल्टा बनता हुआ आपको दिखाई देगा। अब दो ऑप्शन में आपके पी तो उल्टा बन रहे हैं, लेकिन इस वाली अगर हम आकृति की बात करें तो ये आपको ऑप्शन नंबर डी में एज इट इज बनती हुई दिखाई दे रही है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। यानी कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number A correct answer हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगर हम इस पर्टिकुलर पोर्शन की बात करें तो अगर हम डायरेक्शन के हिसाब से देखें तो हम कह सकते हैं कि इसका जो डायरेक्शन है वो किधर है, इसका डायरेक्शन टूवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट है। ठीक है, यानी कि जो नॉर्थ है अगर हम बात करें वो नॉर्थ ही रहेगा, लेकिन वेस्ट का क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा। तो नॉर्थ ईस्ट में आपको ये आकृति कहाँ कहाँ दिखाई दे रही है, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट, दो आपके पास बचे ऑप्शन। लेकिन अगर आप देखेंगे तो ये इतना प्रॉपर टॉप पे आपको दिखाई नहीं दे रहा। दूसरा अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की, दूसरा अगर हम इस वाले हिस्से की बात करें तो ये वाला हिस्सा आपको इस वाले इमेज में और इस वाले इमेज में दोनों लगभग लगभग सेम बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इसके बेसिस पे आप क्या कर सकते हैं, आसानी से यहाँ पे एलिमिनेट कर सकते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए बात करते सभी को लास्ट में कमेंट करके बताना है। जब से हम लोगों ने यहाँ पे क्वेश्चंस बनाने शुरू किए तो आप में से बच्चों के, यानी कि आप जो लोग भी इस सेशन को देख रहे हैं, आपके कितने क्वेश्चंस का आंसर करेक्ट आया, किसके एक गलत हुए और किसके एक से ज़्यादा गलत हुए, दो तीन गलत हुए, सभी को कमेंट बॉक्स में प्रॉपर कमेंट करके बताना है। और सेशन अगर अच्छा लगता है तो कम से कम लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। ठीक है, इससे क्या होता है, हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं अगले हम लोग यहाँ पे पूछे गए प्रश्न की। यहाँ पे आपको इमेज थोड़ा छोटा दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपके इमेजेस बड़े दिखाई दे रहे हैं, तो इसको लेकर के बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे जो आपका लेफ्ट वर्ड्स है वो किधर दिखाई देगा, राइट वर्ड्स दिखाई देगा। यानी कि इस हिस्से की अगर हम बात करें ये टूवर्ड्स लेफ्ट है तो ये आपको टूवर्ड्स राइट दिखाई देगा, यानी कि ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि ये वाला हिस्सा आपका कहाँ दिखाई दे रहा है, टूवर्ड्स लेफ्ट में ही दिखाई दे रहा है। फिर अगर हम बात करें, चलिए फिर अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की, इस वाले हिस्से की बात करें, ये टूवर्ड्स राइट है तो आपको टूवर्ड्स लेफ्ट में दिखाई देगा, लेकिन इसी प्रकार से दिखाई देगा, इसी प्रकार से दिखाई देगा, ना कि इस प्रकार से। तो यानी कि ये ऑप्शन भी आपका क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। जो जो हिस्सा आपका इधर टूवर्ड्स लेफ्ट है ये किधर दिखाई देगा, टूवर्ड्स राइट दिखाई देगा। लेकिन इस वाले हिस्से की बात करें अगर हम इस वाले हिस्से की, ये टूवर्ड्स आपका लेफ्ट है तो टूवर्ड्स राइट जाना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो बचा अपने पास एक ही विकल्प जो कि क्या है, ऑप्शन नंबर बी, यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो छोटे छोटे से हिस्सों को आप पिक करके ऑप्शंस को क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बी आपको ऊपर ही दिखाई देगा इस प्र, इस प्रकार से। हम बात करें डी की तो डी आपको नीचे ही दिखाई देगा इस प्रकार से। यानी कि अगर हम बात करें बी और डी की तो ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि एज इट इज बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। जबकि हम बात करें ए और सी की तो सी आपका किधर आ जाएगा, टूवर्ड्स लेफ्ट आएगा। लेकिन अगर हम बात करें इस प्रकार से सी आपको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा, सी आपको इस प्रकार से दिखाई देगा जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में क्लियरली बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। चलिए फटाफट से सभी लोग इस क्वेश्चन को बनाएंगे। यानी कि अगर हम बात करें अगले पूछे गए प्रश्न की, तो अगले प्रश्न की अगर हम बात करें जो एंड आपको इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई दे रहा है वो एंड आपको किस प्रकार से दिखाई देगा, तो वो आपको कुछ इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, तो एंड की बात करें तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। एंड इधर कहाँ पे है, टूवर्ड्स लेफ्ट में, तो किधर दिखाई देगा, टूवर्ड्स राइट में दिखाई देगा। एक दो तीन, तीनों ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है। एट द रेट की बात करें तो at the rate as it is नहीं बनेगा, एट द रेट आपको उल्टा बनता हुआ दिखाई देगा जैसे कि आपको बाकी के दो ऑप्शंस में दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करें इस वाले हिस्से की जो कि टूवर्ड्स लेफ्ट है तो किधर दिखाई देगा, टूवर्ड्स आपको, सॉरी टूवर्ड्स राइट है तो आपको टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई देगा। यानी कि आप, आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। क्लियर। चलिए, तो केवल और केवल हमें ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है, हमें किसी भी आकृति को प्रॉपर बना करके देखने की आवश्यकता नहीं है। बात करेंगे हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की, तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करेंगे, एलिमिनेशन का ही यूज करेंगे। तो एलिमिनेशन कैसे यूज करेंगे, तो सबसे पहले देखिए, एक तो एग्जाम में आपके पूछे गए क्वेश्चन और एग्जाम में आपको ऑप्शंस किस तरीके से कितने डिफिकल्ट या कॉम्बिनेशन के साथ में ऑप्शन मिलने वाले हैं, ये भी आप यहाँ पे आसानी से देख सकते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पूछे गए प्रश्न की, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको सीक्वेंस के बेस पे जो भी ऑप्शन आपके एलिमिनेट होंगे उनको एलिमिनेट करेंगे। यानी कि एम की बात करें तो एम आपका जो लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो किधर दिखाई देगा, आपका राइट मोस्ट एलिमेंट दिखाई देगा। यानी कि अगर हम बात करें एम आपका यहाँ पे लेफ्ट में दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शन एलिमिनेट, एम आपका यहाँ पे लेफ्ट में दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शन एलिमिनेट। बच गए आपके पास दो ऑप्शन। तो अगर हम दो ऑप्शन की बात करें, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सीक्वेंस देखेंगे। एम के बाद क्या मिलना चाहिए, वाई मिलना चाहिए। वाई के बाद क्या मिलना चाहिए, सेवन मिलना चाहिए। सेवन के बाद क्या मिलना चाहिए, ओ मिलना चाहिए। जबकि यहाँ पे क्या मिल रहा है, क्यू मिल रहा है, तो ये ऑप्शन भी आपका एलिमिनेट हो गया। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए।
अतिरिक्त मेहनत करने की आवश्यकता ही नहीं है। यहाँ पे देखो ये ऑप्शन आपका हो जाएगा एलिमिनेट सीक्वेंस के बेसिस पे, ये ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट। क्यों? क्योंकि टी आपका क्या हो जाएगा, राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा। अब टी के बाद अगर हम बात करें तो टी के बाद मिलना चाहिए जी, जी के बाद मिलना चाहिए थ्री, थ्री के बाद मिलना चाहिए सी, सी के बाद मिलना चाहिए सेवन, सेवन के बाद में मिलना चाहिए जे, जे के बाद में मिलना चाहिए यू, ए और क्यू। जबकि यहाँ पे देखिए टी मिल रहा है, जी मिल रहा है, थ्री मिल रहा है, सी मिल रहा है, सी के बाद मिलना चाहिए था सेवन, लेकिन यहाँ पे मिल रहा है जे, यानी कि ये ऑप्शन भी हो गया एलिमिनेट। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अगले अगर हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो आपको बताना है इफेक्टिव के लिए कि किस प्रकार से यहाँ पे आपका दिखाई देगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सीक्वेंस की। सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो ये वाला ऑप्शन आपका हो गया एलिमिनेट, ये वाला हो जाएगा आपका एलिमिनेट क्योंकि एक एफ आपको अलग दिखाई दे रहा है, दूसरा एफ अलग दिखाई दे रहा है, और ये वाला भी हो जाएगा एलिमिनेट क्योंकि यहाँ पे ई और एफ ई, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे आपको एज इट इज दिखाई दे, इनका mirror image बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की, प्रेयर। प्रेयर की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे सीक्वेंस की। तो सीक्वेंस के बेसिस पे ये वाला ऑप्शन आपका हो गया एलिमिनेट, सीक्वेंस के बेसिस पे ये वाला ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट, सीक्वेंस के बेसिस पे ये वाला ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट, बचता है आपका एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर थ्री। आपको यहाँ पे कुछ भी अतिरिक्त मेहनत करने की जरूरत नहीं थी। पी अगर यहाँ पे फर्स्ट एलिमेंट है तो पी आपको लास्ट एलिमेंट नजर आएगा, तो बाकी के तीन ऑप्शंस में आपको पी लास्ट एलिमेंट नजर नहीं आया, यानी कि आप आसानी से क्या कर सकते हैं, इसको एलिमिनेट करके बना सकते हैं। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, इसका आंसर करेंगे। तो यानी कि ए आपका क्या दिखाई देना चाहिए, राइट मोस्ट एलिमेंट दिखाई देना चाहिए, जो कि आपको एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है, जो कि क्या है आपका विकल्प दो। बाकी सारे के सारे ऑप्शंस आप देख करके ही एलिमिनेट कर सकते हैं, तो बिना किसी कठिनाई के आप क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो यू आपका क्या होना चाहिए, राइट मोस्ट एलिमेंट होना चाहिए, जबकि अगर यहाँ पे हम बात करें किसकी कर रहे हैं, दर्पण प्रतिबिंब की, यानी कि यू आपका एज इट इज बनेगा, इसमें कोई भी चेंज नहीं दिखाई देगा, यानी कि ये एलिमिनेट, ये एलिमिनेट और ये एलिमिनेट, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अब हम लोग बात कर लेते हैं वाटर इमेज पर बेस्ड क्वेश्चंस की, यानी कि जल प्रतिबिंब पर आधारित प्रश्नों की। जल प्रतिबिंब पर आधारित अगर हम प्रश्नों की बात करें तो हमने कहा जो आपका टॉप पोर्शन है वो किधर नजर आएगा, वो आपको बॉटम में नजर आएगा, लेकिन लेफ्ट और राइट में कोई भी चेंजेस देखने को आपको नहीं मिलेंगे। यानी कि अगर इस एरो के हम डायरेक्शन की बात करें तो एरो का डायरेक्शन किधर है, साउथ वेस्ट है, तो साउथ का क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा, लेकिन वेस्ट का वेस्ट ही रहेगा। जबकि ये वाली आकृति आपको नीचे में नजर आएगी, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे कौन कौन से ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हैं तो साउथ वेस्ट का हमने कहा क्या नजर आएगा, नॉर्थ वेस्ट नजर आएगा, यानी कि एरो आपको सभी में नॉर्थ वेस्ट दिशा में ही नजर आ रहा है। जबकि हम बात करें इस वाले हिस्से की तो ये टॉप का टॉप ही दिखाई दे रहा है, इसलिए ये ऑप्शंस क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। बचते हैं अपने पास दो विकल्प, इन दो विकल्पों में अगर आप गौर करेंगे तो जो इसका ये एरो है बिल्कुल मिड से जाता हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा है। ये एरो बिल्कुल आपका मिड से जाता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि अगर हम सही विकल्प की बात करें तो क्या हो जाएगा, विकल्प ए आपका उत्तर हो जाएगा, यानी कि डी वाला भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे जिस एरो का डायरेक्शन आपको किधर दिखाई दे रहा है, टूवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट दिखाई दे रहा है, ये किधर दिखाई देगा आपको, टूवर्ड्स साउथ वेस्ट दिखाई देगा। तो ये एरो कितने में आपको साउथ वेस्ट दिखाई दे रहा है, तो तीन ऑप्शंस में दिखाई दे रहा है। ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ये सर्कल अगर आपको ऊपर में दिखाई दे रहा है तो ये सर्कल किधर दिखाई देगा आपको, नीचे में दिखाई देगा, जबकि ऊपर में आपको इस प्रकार से आकृति दिखाई देगी। तो ऊपर में आपको सर्कल ही दिखाई दे रहा है, तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। अब अगर हम बात करें बचे हुए दो विकल्पों की, तो दो विकल्पों में आप देखेंगे कि जो आपका सर्कल है वो किसके साथ में है, वो इस वाले एरो के साथ में, जो जो सर्कल है आपका वो इस वाले एरो के साथ में दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर बी में। तो आ, अच्छा, बचे अपने पास दो विकल्प, ठीक है। अगर हम बात करें सर्कल की तो सर्कल आपका इस वाले एरो के साथ में है, जबकि हम बात करें ऑप्शंस की तो यहाँ पे आपका सर्कल हो जाएगा नीचे और ये वाला हिस्सा हो जाएगा ऊपर, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम बात करें इस हिस्से की, इस वाले हिस्से की, तो ये अगर टॉप पे है तो ये आपको कहाँ दिखाई देना चाहिए, बॉटम में दिखाई देना चाहिए, जबकि ऑप्शन नंबर डी में ऐसा होता हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा, यानी कि ये वाला हिस्सा चला जाएगा आपका ऊपर और ये वाला हिस्सा चला जाएगा आपका नीचे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए, इस क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, एक से दो बार मैं इस क्वेश्चन को करा इस क्वेश्चन को करा चुका हूं, ठीक है। फिर से आप लोग इसको देख लीजिए। यानी कि अगर हम बात करें जो टॉप मोस्ट आपका एलिमेंट है, जहां पे आपके थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, तो थ्री डॉट्स कहाँ दिखाई देंगे, आपके बॉटम मोस्ट एलिमेंट के रूप में दिखाई देंगे, यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट और ये ऑप्शन एलिमिनेट। फिर अगर हम बात करें थ्री डॉट्स के राइट में आपको फाइव डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे हमने देखा कि आपका जो राइट एलिमेंट है या जो लेफ्ट एलिमेंट है उसमें कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलते, लेकिन यानी कि राइट वाला आपका राइट ही बना रहेगा, लेफ्ट वाला आपका लेफ्ट ही बना रहेगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें थ्री डॉट्स के राइट में फाइव है, तो थ्री डॉट्स के राइट में ही आपको फाइव दिखाई देगा, तो इन दोनों ही विकल्पों में आपको दिखाई दे रहा है, जबकि लेफ्ट में आपको दो डॉट्स दिखाई देंगे। यहाँ पे भी आपको लेफ्ट में दो डॉट और यहाँ पे भी लेफ्ट में आपको दो डॉट दिखाई दे रहा है। तो इस बेसिस पे भी हम इसको अभी तक एलिमिनेट नहीं कर सकते। लेकिन हम बात करें फाइव के राइट में क्या है, तीन डॉट्स। अगेन फाइव के राइट में देखेंगे तो तीन डॉट्स हैं, फाइव के राइट में यहाँ पे तीन डॉट्स है, जबकि यहाँ पे फाइव के राइट में चार डॉट्स हैं, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं।
बात करें अगर इस हिस्से की तो ये हिस्सा कहाँ नजर आएगा, ऊपर नजर आएगा। और जो इसका ये फिल वाला पार्ट है ये भी कहाँ नजर आएगा, ऊपर नजर आएगा। यानी कि जो इसका ये भरा वाला हिस्सा है ये कहाँ नजर आएगा, ऊपर नजर आएगा। तो इसके बेसिस पे कितने ऑप्शंस आपके एलिमिनेट हो रहे हैं, तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट, ठीक है, एक ही ऑप्शन आपका एलिमिनेट होगा। क्रॉस नीचे आ जाएगा, स्क्वायर भी नीचे आ जाएगा। और अगर हम बात करें क्रॉस किधर है, टूवर्ड्स लेफ्ट है, तो क्रॉस टूवर्ड्स लेफ्ट ही रहेगा। यहाँ पे आपका क्रॉस टूवर्ड्स राइट दिखाई दे रहा है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। बचे गए दो विकल्पों की अगर हम बात करें, क्रॉस नीचे तो आया लेकिन क्रॉस में ये वाली जो लाइन है, यानी कि लाइन के जो ऊपरी हिस्सा है वो कहाँ हो जाएगा, निचला हिस्सा हो जाएगा। और जो लाइन का निचला हिस्सा है वो क्या हो जाएगा, ऊपरी हिस्सा हो जाएगा। यानी कि लाइन आपको इस प्रकार से नजर आएगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी भी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगर स्टार के इस वाले हिस्से की बात करें तो स्टार के इस वाले हिस्से का अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो ये किधर है, टूवर्ड्स साउथ वेस्ट। तो साउथ का क्या रहेगा आपका, साउथ ही रहेगा, या सॉरी साउथ का क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा, लेकिन वेस्ट का आपका वेस्ट ही रहेगा। तो ये वाला हिस्सा आपको किधर दिखाई देगा, टूवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट, यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा में आपको ये हिस्सा दिखाई देगा। यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट और ये ऑप्शन एलिमिनेट। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। हम बात करेंगे इस वाले हिस्से की। ये आपका टूवर्ड्स लेफ्ट है तो टूवर्ड्स लेफ्ट ही रहेगा, आकृति के टूवर्ड्स लेफ्ट ही रहेगा, बस टॉप का क्या हो जाएगा, बॉटम हो जाएगा। टॉप का क्या हो जाएगा, बॉटम हो जाएगा। यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो ट्रायंगल आपका इस प्रकार से अगर यहाँ पे बना हुआ दिखाई दे रहा है तो ट्रायंगल आपका उल्टा बनता हुआ आपको दिखाई देगा, यानी कि इस प्रकार से। ठीक है, तो ट्रायंगल आपका सीधा यहाँ पे था, ये ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। फिर हम बात करें इस सर्कल वाले हिस्से की, तो अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर पार्ट की जो कि टूवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में दिखाई दे रहा है, ये आपको कहाँ दिखाई देगा, टूवर्ड्स साउथ वेस्ट डायरेक्शन में आपको बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि ये ऑप्शन भी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। अब बचे अपने पास कितने विकल्प, अच्छा ये वाला ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि ये किधर दिखाई देगा, टूवर्ड्स साउथ वेस्ट डायरेक्शन में आपको दिखाई देगा, तो ऑप्शन नंबर ए भी हो गया एलिमिनेट। एक ही विकल्प हमारे पास बचता है ऑप्शन नंबर सी, जो कि क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। सभी लोगों को कमेंट करके बताना है कि अभी तक आपके कितने प्रश्न सही सही आए हैं, कितने प्रश्नों का उत्तर आपका सही सही आया है अभी तक, जो भी हम लोगों ने डिस्कस किए। सर्कल वाला पार्ट कहाँ चला आएगा, बॉटम पे चला आएगा। ट्रायंगल वाला पार्ट टॉप पे चला जाएगा, लेकिन ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो ट्रायंगल कैसा बनता हुआ दिखाई देगा आपको, उल्टा बनता हुआ दिखाई देगा। तो अगर हम बात करें सर्कल बॉटम पे आ जाएगा, ट्रायंगल ऊपर चला जाएगा और उल्टा बनता हुआ दिखाई देगा। तो सर्कल बॉटम पे यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन भी एलिमिनेट क्योंकि लेफ्ट का लेफ्ट ही रहेगा। सर्कल बॉटम पे ट्रायंगल ऊपर में उल्टा यानी कि इसमें भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें भी बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। अब हम बात करेंगे इस वाले हिस्से की। इस वाले में अगर आप ट्रायंगल के इस पर्टिकुलर पॉइंट की बात करें तो अगर हम इसको एरो मान लेते हैं तो इसका जो फेसिंग है वो किधर है, टूवर्ड्स वेस्ट है। तो वेस्ट का वेस्ट ही रहेगा, ईस्ट और वेस्ट में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा option number D, option number C क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। चलिए अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो हम बात करेंगे इस वाले हिस्से की। इस वाले हिस्से की अगर हम बात करें तो ये हिस्सा आपका किधर है, बॉटम पे है, तो ये हिस्सा कहाँ चला जाएगा, टॉप पे चला जाएगा। यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट और ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो एक ही विकल्प हमारे पास बचता है, कौन सा, ऑप्शन नंबर बी, जो कि क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हो सकती है बनाने में, तो यहाँ पे देखिए आप क्या करेंगे, वन बाय वन ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे। सबसे पहले हम बात करें अगर सीक्वेंस की, तो सीक्वेंस आपको ऑलमोस्ट हर एक विकल्प में एक जैसा दिखाई दे रहा है। जबकि हम बात करें क्यू के बेसिस पे तो जो आपका टूवर्ड्स राइट है, यानी कि अगर हम हिस्से की बात करें टूवर्ड्स राइट है तो टूवर्ड्स राइट ही दिखाई देगा, ना कि टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई देगा। तो एक ऑप्शन ऐसे हो गया एलिमिनेट। फिर अगर हम बात करें फोर के इस वाले हिस्से की, यानी कि फोर के अगर हम इस वाले हिस्से की बात करें तो जो फोर की बड़ी वाली डंडी है वो किधर है, टूवर्ड्स राइट है, तो यहाँ पे तो टूवर्ड्स राइट दिखाई दे रही है, यानी कि यहाँ पे क्या दिखाई दे रही है, टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई दे रही है, तो ये भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। फिर हम बात करें टी की, तो टी आपका कैसे बनेगा, टी आपका इस प्रकार से बनेगा, यानी कि ये जो टूवर्ड्स राइट आपका पोर्शन है ये टूवर्ड्स राइट ही रहेगा, जबकि यहाँ पे टी आपको एज इट इज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया आपका एलिमिनेट हो गया। बचता है आपके पास एक ही विकल्प जो कि क्या हो जाएगा आपका option number A. Option number A क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें, हम लोग यहाँ पे वन बाय वन क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। जैसे कि अगर हम आर की बात करें तो आर का ये वाला हिस्सा राइट है तो राइट ही रहेगा, यानी कि इसमें आपको लेफ्ट दिखाई दे रहा है, ये आपका हो गया एलिमिनेट। इसके अलावा अगर हम बात करें एच के इस वाले पोर्शन की, यानी कि एच का ये जो बड़ा वाला आपको डंडी दिखाई दे रहा है, जैसे हमने फोर में देखा था ये टूवर्ड्स लेफ्ट है, लेकिन यहाँ पे आपको टूवर्ड्स राइट दिखाई दे रहा है, तो ये भी हो गया आपका एलिमिनेट। फिर हम बात करें बचे हुए दो विकल्पों की, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर वन और option number option number A में आप देखेंगे तो एन आपको एज इट इज दिखाई दे रहा है, तो ये ऑप्शन भी हो गया एलिमिनेट। आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो करना क्या है आपको, केवल और केवल एलिमिनेट करना है, थोड़ा बारीकी से देखना है। अगर आपको क्लोज ऑप्शंस मिलते हैं तो थोड़ा बारीकी से देख करके इत्मीनान से बनाएंगे, कोई भी आपको कठिनाई नहीं होने वाली है। और यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है यहाँ पे है बिल्कुल सफिशियंट, आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन की ऑलरेडी मैं प्रैक्टिस भी करा दे रहा हूँ। साथ ही साथ मैं आपको 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपके पास प्रीवियस ईयर पेपर का भी एक विकल्प है जो कि आपको ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दिया गया है, जहां से आप डाउनलोड करके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपके पास सफिशिएंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस है प्रैक्टिस के लिए। बस करना कि आपको लगन और मेहनत के साथ में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है और डेडिकेशन के साथ हमारे साथ में जुड़े रहना है, बने रहना है लास्ट तक। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन का आप एलिमिनेशन कैसे करेंगे, तो सबसे पहले अगर हम बात करें नाइन की, तो नाइन में ये वाला जो आपका पोर्शन है ये टूवर्ड्स किधर है, लेफ्ट है, तो यहाँ पे टूवर्ड्स राइट दिखाई दे रहा है, तो एक ऑप्शन एलिमिनेट। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे भी, अगर हम बात करें नाइन का ये जो पोर्शन है टूवर्ड्स लेफ्ट है, जबकि यहाँ पे आपको टूवर्ड्स राइट में दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट। यहाँ पे सी से भी आप इसको एलिमिनेट कर सकते थे, इस वाले में भी आपका सी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा सी से, यानी कि जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए, कई बार होता क्या है कि कुछ ऐसे इमेजेस होते हैं, जैसे कि लास्ट एक जो आपका पीएससी का वीडियो था, किसी बच्चे का कमेंट आया, अब मैंने क्या किया, तीन ऑप्शंस को एलिमिनेट कर दिया। किसी बच्चे का कमेंट आया कि सर इसमें जो एन है ना, क्या तो वर्ड था, इंफॉर्मेशन था शायद, इंफॉर्मेशंस में कहीं पे एन ऐसा लिखा हुआ था, यानी कि तीन ऑप्शन आपके हो गए एलिमिनेट। तो एक ऑप्शन में जो आपका एन था, यानी कि मैंने क्या किया उसको फिर चेक नहीं किया, मैंने एज आंसर मार्क करके आगे के क्वेश्चन को मैंने सॉल्व करना शुरू किया। तो किसी बच्चे ने कमेंट किया कि सर इसमें जो एन है ना वो सीधा रह गया है। तो अगर आप इतना डेडिकेशन के साथ में वीडियो को वॉच करते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है कहीं ना कहीं कि चलो भाई कुछ बारीकियां हैं जिनको आप इस तरीके से वॉच करके पॉइंट आउट कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं। कई बार इस प्रकार से क्या होता है, ऑप्शन का अगर हम बात करें जैसे वन टू थ्री मिल गया, यहाँ पे आपको क्वेश्चन में ए बी सी दिखाई दे रहा है, तो ये माइनर सी मिस्टेक्स हैं। बेसिकली आपका फोकस कहाँ होना चाहिए, आपका फोकस होना चाहिए कॉन्सेप्ट पे। और अगर आप इतना डेडिकेशन और बारीकी के साथ अगर हमारे वीडियोस को देखते हैं तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है रिक्रूट। तो अगर हम बात करें यहाँ पे एलिमिनेशन की, तो सबसे पहले हम इस वाले ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो लेफ्ट मोस्ट ही बना रहने वाला है। ये ऑप्शन भी हो जाएगा आपका क्या, एलिमिनेट। Are के बेसिस पे आपका ऑप्शन नंबर ए भी एलिमिनेट हो जाएगा, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें क्वेरल, क्वेरल में option number C eliminate because of Q. ये वाला भी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। ये वाले ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाएंगे बिकॉज ऑफ आर, यानी कि आर आपको इस प्रकार से दिखाई दे रहा है जबकि आपका आर इस प्रकार से बनेगा। आंसर क्या हो जाएगा, option number A. Next one, next अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें B K five O R P six two, ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, बी के बेसिस पे एलिमिनेट कर देते हैं ऑप्शन नंबर ए को। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे टू के बाद में आपका ये है सिक्स, फिर है आपका पी, फिर आर के बेसिस पे एलिमिनेट कर देते हैं ऑप्शन नंबर सी को।
फिर अगर हम बात करें तो आर के बेसिस पे हम एलिमिनेट कर देते हैं ऑप्शन नंबर डी को, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, तो यहाँ पे भी बहुत सारे बच्चे कह सकते हैं, देखो ये जो के है, के का यहाँ पे आपको पतली लाइन दिखाई दे रही है और यहाँ पे जो लाइन है वो थोड़ी मोटी है, जो कि यहाँ पे भी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पतली वाली लाइन नीचे आ जाएगी, लेकिन यहाँ पे हमारे पास एक विकल्प बचता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। इस पर आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पे के की जो पतली लाइन है वो ऊपर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी, ठीक है। बाकी के एलिमेंट्स आपको यहाँ पे चेंज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और हमने देखा था इंग्लिश अल्फ़ाबेट में के का क्या बनता है आपका, एज it is के बनता हुआ दिखाई देता है वाटर इमेज में, ठीक है। तो इसमें कोई भी चेंज नहीं होता है। अब वो फॉन्ट के बेसिस पे वहाँ पे थोड़ा सा चेंज होना चाहिए था। अगले क्वेश्चन की बात करें तो ब्रिज, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो ई का आपका option number A eliminate E के बेसिस पे। फिर अगर हम बात करें ई के बाद मिलेगा आपको जी, जी के बाद मिलेगा आपको डी, यानी कि डी के बेसिस पे आपका ऑप्शन नंबर डी एलिमिनेट। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो मिलेगा आपको आई, फिर मिलेगा आपको आर, आर के बेसिस पे ऑप्शन नंबर सी एलिमिनेट। बचा आपका एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गई बात किसकी, वाटर इमेज और mirror image की। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए जिन भी बच्चों ने इस सेशन को अटेंड किया है, जो भी बच्चे इस सेशन को देख रहे हैं, इसके बाद हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग। और पेपर कटिंग और फोल्डिंग की अगर हम बात करें तो हम लोग इन्हीं कॉन्सेप्ट्स का यूज करने वाले हैं, यानी कि वहां पे आपके कॉन्सेप्ट में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। हम लोग केवल और केवल mirror image और वाटर इमेज के कॉन्सेप्ट्स का यूज करके क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व करेंगे। तो करना क्या है आपको, कंटिन्यूअस, यानी कि इस सेशन के बाद बिना ब्रेक के जैसे ही आपका अपकमिंग सेशन आता है आपको सेशन को क्या करना है, वॉच करना है। और जो भी आपको प्रैक्टिस शीट दी जा रही है, यानी कि अगर हम बात करें mirror image और वाटर इमेज से रिलेटेड, या फिर हम बात करें पेपर कटिंग और फोल्डिंग से रिलेटेड, जो भी आपको प्रैक्टिस शीट दी जा रही है उसके क्वेश्चंस को आप क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। डिस्कशन के लिए आपके पास क्या है, टेलीग्राम ग्रुप बना दिया गया है, लेकिन मैंने ये देखा है कि टेलीग्राम ग्रुप पे अननेसेसरी बहुत सारे डिस्कशन आप लोगों के चल रहे होते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से क्वेश्चन लाते हैं, कुछ कुछ एरर रहेगा तो भी उसको आप लोग बिल्कुल लगे रहते हो लगे रहते हो, मतलब कहीं ना कहीं हमें इन्वॉल्वमेंट का कई बार मौका ही नहीं होता है या चाह के भी हम इन्वॉल्व नहीं हो पाते, क्योंकि क्या होता है अननेसेसरी के कंटेंट्स पे अननेसेसरी आप लोग डिस्कशन करते रहते हो। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ग्रुप बनाया गया है आप लोगों की सुविधा के लिए। अब उसको अगर आप सुविधाजनक तरीके से क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, तो हमारे लिए भी बेनिफिशियल होगा कि हम आप तक डायरेक्टली पहुंच करके आपके डाउट्स को क्लियर कर पाएंगे। लेकिन आप लोग क्या करते हो, अननेसेसरी के डिस्कशंस क्या करते हो, करना शुरू कर देते हो, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए भी वो कई बार मतलब इन्वॉल्वमेंट हमारा प्रॉपर हो पाए, ऐसा हमारे लिए भी बहुत बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो आपके जो जेन्युइन क्वेश्चंस हैं, जो लेक्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, जो आपके कोर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, उन्हीं को आप वहाँ पे क्या करिए, डिस्कस करिए। अननेसेसरी डिस्कशंस में पढ़ करके अपना कीमती समय बर्बाद ना करें, मेरा यही सजेशन होगा। और अगर आप चाहते हैं कि ये सुविधा आपका लंबे समय तक हम लोग आपको प्रोवाइड कराते रहें, तो कम से कम आप अननेसेसरी के डिस्कशंस बिल्कुल नहीं करेंगे तो आपके लिए भी बेहतर होगा, और हम भी क्या करेंगे, इस सुविधा को आप तक लंबे समय तक बिना किसी रुकावट के पहुंचाते रहेंगे। क्योंकि हमें भी अच्छा नहीं लगता कि हम किसी बच्चे को वहाँ पे ब्लॉक करें या कहें, क्योंकि आप लोग बिल्कुल समझदार हैं और आपको भी कहीं ना कहीं अपने टाइम की क्या है वैल्यू है, तो अपना कीमती समय को अननेसेसरी डिस्कशन में बिल्कुल भी बर्बाद ना करें। अपना फोकस करें अपनी पढ़ाई के ऊपर, अपने एम के ऊपर, और जो भी आपके जेन्युइन प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आपके जेन्युइन क्वेश्चन हैं उसको डिस्कस करें। तो जिससे क्या होगा कि आपके जो केवल और केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे वही हम तक पहुंचेंगे। अननेसेसरी चैट्स में वो सारे क्वेश्चंस क्या हो जाते हैं, गुम हो जाते हैं और पता ही नहीं चलता, और इतने सारे डिस्कशंस होते हैं कि हमारे लिए भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि आपके जो क्वेश्चंस हैं उसका हम रिप्लाई करें ढूंढ करके, ठीक है। तो जो आपके केवल आवश्यक समस्याएं हैं उन्हीं के ऊपर आप लोग डिस्कशन करेंगे तो वहाँ पे अननेसेसरी अपना आप समय भी नहीं बर्बाद करेंगे और हमारे लिए आपके प्रश्नों तक पहुँचना भी क्या होगा, आसान होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। टॉपिक कौन सा होने वाला है हमारा नेक्स्ट क्लास में, तो वो होने वाला आपका पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।